अस्सलाम वालेकुम friends, welcome back to Zulfa's Jahan. आज मैं आप लोगों के साथ एक ऐसा रेसिपी शेयर करने जा रही हूँ जो मैंने पहले कभी ट्राई नहीं किया था। जब मैंने इस रेसिपी को देखा, मुझे लगा कि एक बार ज़रूर ट्राई करना चाहिए क्योंकि बहुत ही आसान रेसिपी है और लग रहा था कि ये अच्छा बनेगा, तो उस हिसाब से मैंने इसको बनाया। लेकिन इसका टेस्ट के बारे में मैं एंड में आपको बताऊंगी, तो उसके लिए एंड तक ज़रूर देखिए। तो उसके लिए सबसे पहले लिया हाफ कैबेज और उसको बहुत ही लंबा लंबा पतला पतला करके स्लाइस करके काट लिया। और उसके बाद इसमें मैं थोड़ा सा नमक और गर्म पानी दे के इसको थोड़ी देर के लिए छोड़ दूंगी। ऐसा करने से इसके अंदर का पेस्टिसाइड भी हट जाएगा और ये सॉफ्ट भी हो जाएगा, कैबेज थोड़ी सॉफ्ट भी हो जाएगा, इसलिए इसको थोड़ी देर गर्म पानी में रख दे रही हूँ। यहाँ पे कर रही हूँ गैस ऑन और कढ़ाई गैस पे। और सबसे पहला जो काम करूँगी वो है लाल वाला तीखा मिर्च इसमें फ्राई कर ले रही हूँ। और इसको बेसिकली क्या करना है, आप एकदम सिम करके इसको थोड़ा सा हिला दुला के छोड़ दे और जब ये इस तरीके से कलर आ जाए तो सोचिए कि ये हो गया, पूरा क्रंची हो गया, इसको उतार लिया। उसके बाद सरसों का तेल दे दिया कढ़ाई में। देने के बाद एक बड़ा प्याज स्लाइस करके उसको भी अच्छे से फ्राई कर लेना है। गोल्डन फ्राई भी कह सकते हैं, या तो थोड़ा जला जला होगा तो वो ज़्यादा अच्छा होगा, फ्लेवर अच्छा आएगा इसमें से। ये भी होगा, इसको निकाल लिया। उसके बाद फिर से थोड़ा सा मस्टर्ड ऑयल दे के यहाँ पे दो अंडा फ्राई कर ले रही हूँ। और इसमें ऐसा कुछ भी नहीं मिक्स कर रही हूँ, ना नमक ना कोई भी मसाला, बस इसको अच्छे से फ्राई कर लेना है। इसका कच्चापन हट जाए, पूरी तरीके से फ्राई हो जाए इस तरीके से बस इसको निकाल के रख रही हूँ। उसके बाद और थोड़ा सा सरसों का तेल दे के जो पत्ता गोभी एकदम गर्म पानी में भिगा के रखा था उसका पानी अच्छे से स्ट्रेन करके फिर यहाँ पे दे रही हूँ। और इसको भी क्या करना है, जस्ट बॉयल करना है, बहुत अच्छे से बॉयल कर लेना है। और यहाँ पे भी मैं कुछ भी नमक मसाला कुछ भी नहीं दे रही हूँ, इसको अच्छे से बॉईल कर लूँगी। पहले थोड़ी देर ढक्कन लगा के हाफ बॉयल हो ही चुका था, फिर इसको थोड़ा सा ऊपर नीचे कर दिया। और यहाँ पे मैं ऐड करूँगी एक टोमेटो। एक टोमेटो अच्छे से टुकड़ा टुकड़ा करके काट लिया और ऊपर रख रही हूँ। और इसको भी मुझे गलाना नहीं है, जस्ट थोड़ा सा सॉफ्ट हो जाए उसके लिए ऊपर रख दिया। बस ये भी सॉफ्ट होने के बाद थोड़ा सा अच्छे से मिक्सअप करके फ्लेम को कर दूंगी बंद।
करने के बाद इसको उतार लूँगी। अभी है मेन प्रोसेस। तो जो चिलीस है उसका डंठल को हटाया और इसमें थोड़ा सा नमक देके मतलब स्वाद अनुसार नमक देके इसको अच्छे से मैश कर लिया। मैश करने के बाद इसका बड़ा बड़ा पार्ट जो है वो हमेशा मैं निकाल ही देती हूँ, मुँह में नहीं आना चाहिए। फिर प्याज के साथ इसको मिक्स किया, साथ में अंडा भी ले रही हूँ, अंडा को भी मिक्स कर दिया। अच्छे से मिक्स करने के बाद जो कैबेज मैंने बॉईल किया था टोमेटो के साथ, उसको मुझे जितना मतलब सारा नहीं बनाया, थोड़ा सा ही बना के देख रही हूँ, क्योंकि देखूँगी इसका टेस्ट कैसा है, तभी जो बचा हुआ है वो भी बनेगा आगे। अच्छे से मिक्स करने के बाद लास्टली मैंने इसमें ऐड किया वन एंड हाफ टी स्पून जैसा सरसों का तेल। और तेल ऐड करते ही मतलब इसमें से बहुत अच्छा खुशबू मिल रहा था, जो जला हुआ मिर्ची और सरसों का तेल का मतलब एक बहुत अच्छा खुशबू मिल रहा था। तो ये बनके तैयार हो गया हमारा कैबेज यानी कि बंद गोभी के भरता। मैंने इसको गर्मा गर्म चावल के साथ खाया और ये मुझे काफ़ी अच्छा लगा और मुझे सबसे अच्छा लगा इसका खुशबू, जो कच्चा वाला सरसों का तेल और जला हुआ मिर्ची का जो खुशबू मुझे बहुत अच्छा लगा। आप इसको ट्राई कर सकते हैं और आप इसका टेस्ट और एनहेंस करने के लिए इसमें ऐड कर सकते हैं नींबू का रस और बहुत सारा धनिया पत्ता आपको अगर पसंद है तो ऐड करके आप इसको ट्राई कर सकते हैं। ये अच्छा रेसिपी है। तो फ्रेंड्स, आप लोगों को अगर कैबेज पसंद है और भरता पसंद है तो आप ये वाला रेसिपी ज़रूर एक बार ट्राई करके देखें और मेरे अगले वीडियो का इंतज़ार करें।